Good morning everybody, मैं Dr. Sanjeev Kumar Sunshine Hospital गची बोली से बोल रहा हूँ आज कल कोरोना बढ़ता ही जा रहा है और अब कोरोना के लिए सब लोग हॉस्पिटल आने के बजाए होम केर कैसे करेंगे हमें वो सीखता है किस चीज को हम कोरोना बोलेंगे, किस चीज को हम वाइरल इंफेक्शन बोलेंगे, किस को हम नॉर्मल बोलेंगे घर में कोई भी लोग जनको बुमारी शुरू हो गई है fever आ रहा है, body pain सोरे है डरने की जरुरत नहीं है, panic करने की जरुरत नहीं है corona test कराने की भी जरुरत नहीं है जो जो लोग 100.4 degrees से ज्यादा fever वाले हैं उन को किसी भी तरह का viral illness होना possible है हर साल होता है 99% कुछ नहीं होता ये लोग जर्णली रिकवर करना आते हैं कुर्णा जर्णली पहले तीन दिन बढ़ता है चोथे से साथवे दिन तक इसमें सिंटम्स प्रिटलेसनेस के मोशन्स के जादा आने रखते हैं ऐसे लोग डेंजरस होते हैं जिनको आप हॉस्पिटल लेके जाएंगे आपको घर में केर क्या करनी है सबसे पहले हैं फूड सप्लिमेंट्स खाने में वेज़ डायट को प्रिफर करिए सूप, जूस या जो भी को चलाओ है वो करिए डायटरी डेरी प्रडक्स, जिंजर और लिमन का ज्यादा यूज करें नॉन वेज़ थोड़ा सा रिस्टिक्शन रखिए फूड सप्लिमेंट्स में लोग जैसे बोलते हैं कि हम क्या ले सकते हैं वाइटमिन C की चूएबल टाबलेट्स हैं लिमसी खूब लीजिए पर दे दो टाबलेट्स अलाओड हैं कैल्शियम सप्लिमेंट्स या वाइटमिन D सप्लिमेंट्स लीजिए ये ओन दे काउंटर ईजी अविलमें हैं O.R.S. solution या घर का बचावा नीबू पानी जो हम लोग बनाते हैं वो लीजिए जिन लोगों को infection है वो लोग mask यूज करिए सो देट वो दूसरे को infection ना करें बाकी लोग कपड़े से भी मुझ धक सकते हैं Sanitizer का बहुत यूज करिए जबी भी किसी तीज को touch करना है Sanitizer लेके चारों तरफ हर जगा पे आपको Sanitize करना है यही सबसे अच्छी है वेटा जो आपको बचाएंगे कभी भी इन हातों से नाख को आँख को या मुझ को touch करने को avoid करेंगे जिन लोगों को बुखा रहे हैं सबसे safe दवाई है पैरस सिटमान आपको on the counter available है एडल्स तीन से चार बार ले सकते हैं बच्चों में यह डोस आधी हो जाएगी वेट के हिसाब से अगर आपको जुकाम या आँखों में खुचली ऐसा कुछ symptom है तो साथ में Monty Lucas अराम से on the counter available है इसके लिए कोई prescription की जूर्थ नहीं यह दिन में एक बार लीजे गर के अंदर यूज करें रहें एंटिबाइटेक्स जो हम एडुकेट करते हैं वह एजित्रोमाइसिन जनली पांच जिन से ज्यादा बड़ा कोर्स की जुरूरत नहीं रहती है अब बात के लिए क्या गरम पानी से नहीं एक लीज दो बार जिससे अगर आपके अंदर कोई कोई इंफेक्शन है जो वह दूल करके जा सकता है चला जाएगा इसके अलावा आपको एक चीज घर के लिए खरीदनी है जिसको कहते है पल्स ऑक्सिमेटर यह पल्स ऑक्सिमेटर कुछ नहीं आप उंगली रखेंगे तो यह आपको कितनी ऑक्सिजन है आपकी बाड़ी के बता देगा अगर आपकी वैल्यू पल्स ऑक्सिमेटर में 90 और 100 के बीच में आती है तो डरने की कोई भी बात नहीं है अगर यही वैल्यू 90 से कम आ रही है तो आपको डेफेनिटली एक फिजीशन का चेकप जरूरी है मेरा देखिया आप 98 आ रहा है तो इसका मतलब अगर म रितीन प्रबलम है या जिनको डाइलिया हो रहा है या जो बात करना बंद कर दी है खाना खाना बंद कर दी है या जिनका अक्सिजन 90 से कम है यह आपको अरांट से अमेजन पे या ऑन दा काउंटर मिल जाता है 1000 रुपे का है सब लोगों को यूज कर सकते हैं जिन जिन करना बंद कर देते हैं वाइरस वाइरस लोट कम हो जाता साथ दिन के बाद प्रॉब्लम्स का बाती है चौते दिन के बाद से शुरू होती है तो चार से साथ दिन का बड़ा इंपॉर्टन टाइम है पहले तीन दिन आपको यह सब चीजें घर में एक पकेट लाके रख ले हैं वाइटमेंट्स वाइटमिन सी ओरस स्यूशन या नीगू पानी पैरसितमॉल के टैबलेट्स मॉन्टी लूकास्ट और एजित्रोमाइसिन एंटिबाइटिक फेस मास्क दो से तीन एक रोज कम से कम और हैंड सेनिटाइजर इतनी चीज आपके पास है तो आप सेफ हैं बी होम जो भी इंफेक्टेड हैं बाहर मत जाएए घर में रहिए साथ दिन तक अपनी फैमिली से थोड़ा दूरी बना के रखे बच्चों को और बुजुर्बों को अलग रखे